बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome to the channel literaturecoverage, आओ literature पढ़ें। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एक shortstory पढ़ने जा रहे हैं जिसका नेम है God Sees The Truth But Waits. इस shortstory को एक रशियन राइटर leotolstoy ने लिखा था। यह shortstory 1872 को पब्लिश हुई थी। सेटिंग ऑफ प्लेस इस स्टोरी की है Russia और साइबेरिया, और पॉइंट ऑफ व्यू इस स्टोरी का है थर्ड पर्सन। जिस टाइम पे shortstory ये लिखी गई वो लिटरेरी पीरियड था रशियन रियलिज्म, और योनरा इसका है shortstory और पैराबल। पैराबल का मतलब कोई ऐसी shortstory जिसमें कोई मॉरल या स्पिरिचुअल लेसन हो। दोस्तों इस shortstory के प्रोटैगनिस्ट का नेम है आइवन ओमिट्रेविच Aksyonov. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी summary. ये shortstory शुरू होती है Aksyonov नाम के एक पर्सन से, जो कि एक मर्चेंट है, एक व्यापारी है, एक ताजर है, एक सौदागर है। ये खुश मिजाज बंदा है, टैलेंटेड भी है और इसको गाने का शौक़ भी है। इसका एक घर है और दो दुकानें हैं और इसके बीवी बच्चे भी हैं। इसको बहुत ज़्यादा ड्रिंक करने की आदत है। एक दिन ये तैयार होकर एक कमर्शियल फेयर में जा रहा होता है, जो कि एक सिटी है Russia में, Nizhny जिसका नेम है, वहाँ पे हो रहा होता है। कमर्शियल फेयर का मतलब कोई ऐसा इवेंट जिसमें बिजनेसमैन अपना बिजनेस प्रमोट करते हैं। तो इसकी वाइफ इसको बोलती है Aksyonov को कि Aksyonov घर से बाहर ना जाए। इसकी बीवी बताती है कि उसने एक बुरा ख्वाब देखा है जिसमें Aksyonov के जो हेयर्स हैं वो सारे के सारे ग्रे हो चुके हैं। तो ये अपने हस्बैंड को रोकती है, लेकिन वो समझता है कि हो सकता है उसकी बीवी इस वजह से कह रही हो क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता है, अल्कोहल पीता है। तो वो हंसी मजाक में इसकी बात को उड़ा देता है, अपनी बीवी की बात को, और सफ़र पर रवाना हो जाता है। अभी Aksyonov ने आधा सफ़र ही तय किया होता है कि इसको इसका एक दोस्त मिल जाता है। इसके दोस्त का नेम मेंशन नहीं किया गया, सिर्फ इतना बताया गया है इसका फ्रेंड है, वो भी एक सौदागर है, merchant friend. तो Aksyonov अपने merchant friend से मिलता है और इसके साथ चाय पीने के लिए चला जाता है। ये दोनों दोस्त एक इन में जाते हैं, वहाँ पे चाय पीते हैं और रात वहाँ पे ही सोते हैं। सुबह उठ के Aksyonov दोबारा से अपने सफ़र पर रवाना हो जाता है। तो वो कुछ देर के लिए फिर से रुकता है, थोड़ा सफ़र तय करने के बाद अपने घोड़े को खिलाता है, इसके बाद guitar बजाने लग जाता है। तो अभी वो बैठा होता है कि दो सिपाही आ जाते हैं, दो soldiers आ जाते हैं एक ऑफिशियल पर्सन के साथ। ये एक state official होता है। state official आके Aksyonov से क्वेश्चंस पूछने शुरू कर देता है इसके दोस्त merchant friend के बारे में और पिछली रात के बारे में कि Aksyonov पिछली रात अपने दोस्त merchant friend के साथ था, इसका और उसका क्या लेना देना है आपस में, इन दोनों का क्या तल्लुक है आपस में, इस बारे में पूछने लग जाता है state official जो है। तो Aksyonov उससे पूछता है कि क्या मामला है आखिर, क्या चल रहा है ये सब, क्यों पूछ रहे हैं वो लोग merchant friend के बारे में।
तो state official अपना इंट्रोडक्शन करवाता है। वो कहता है कि वो district police inspector है और इसके दोस्त merchant friend की पिछली रात मौत वाक़ हो चुकी है, किसी ने उसको कत्ल कर दिया। और क्योंकि Aksyonov अपने merchant friend के साथ था तो इस वजह से पुलिस वाले इसके पास आए हैं इससे पूछताछ करने। तो पुलिस इंस्पेक्टर soldiers को कहता है कि इसके सामान की तलाशी लो। तो जब इसके सामान की तलाशी ली जाती है तो Aksyonov के सामान में से एक खून से भरा हुआ या खून के निशान लगे होते हैं ऐसा खंजर मिल जाता है। Aksyonov घबरा जाता है, वो कांपने लग जाता है, उससे सही लफ्ज़ नहीं अदा होते उसकी ज़बान से, तो कस्में खाता है, वो कहता है कि ये खंजर उसका नहीं है। लेकिन पुलिस इंस्पेक्टर क्या करता है, उसकी बात नहीं सुनता और उस पर इल्ज़ाम लगा देता है Aksyonov पर कि उसने ही मर्डर किया है और बीस हज़ार रूबल्स चोरी किए हैं। तो क्या होता है, soldier इसको पकड़ते हैं और इसको जेल में डाल देते हैं। पुलिस इंस्पेक्टर के कहने पे इसको जेल में डाल दिया जाता है Aksyonov को। तो फिर क्या होता है, इसकी बीवी इससे जेल में मिलने आती है Aksyonov से, जो कि बहुत ज़्यादा दुख की हालत में है, बहुत ज़्यादा दुखी है, और आके देखती है कि इसके खाविंद ने, Aksyonov ने जेल वाले कपड़े पहने हुए हैं जो कैदियों को पहनाए जाते हैं, और उसको जंजीरों से बांधा गया है, हथकड़ी लगी हुई है मतलब। वो आके बताती है कि Aksyonov की छूटने की एक ही उम्मीद थी कि ज़ार को एप्लीकेशन लिखी जाए। ज़ार रूस का बादशाह है, रूस के शहंशाह या बादशाह को ज़ार कहते हैं। तो उसको एक पेटिशन लिखी जाती है जो कि Aksyonov की बीवी लिखती है, लेकिन वो भी रिजेक्ट हो जाती है, यानी कि Aksyonov अब जेल से छूट नहीं सकता। फिर Aksyonov की बीवी उसको याद दिलाती है कि उसने इसको बोला था कि उस दिन बाहर ना जाए, Nizhny में जो फेयर कमर्शियल हो रहा है उसके लिए ना जाए, लेकिन फिर भी Aksyonov ने उस बात को हंसी मजाक में उड़ा दिया। अपनी बीवी के ख्वाब को ऐसे ही इसने जाने दिया, ऐसे इग्नोर कर दिया और चला गया उस दिन बाहर। जो सपना नहीं आया था इसकी बीवी को कि इसके बाल उसने ग्रे होते देखे थे सारे के सारे अपने ख्वाब में, Aksyonov के जो बाल थे। तो इसकी बीवी पूछ लेती है इससे, Aksyonov से, क्या उसने सच में कत्ल किया है। तो जब ये बात सुनता है ना Aksyonov, तो उसको बहुत ज़्यादा दुख होता है कि उसकी बीवी ने उस पर ऐसा शक किया, बहुत ज़्यादा हर्ट होता है सुन के। फिर क्या पुलिस वाले इसको और इसकी बीवी बच्चों को एक दूसरे से अलग कर देते हैं। आखिरी बार Aksyonov और उसके बीवी बच्चे आपस में मिलते हैं। Aksyonov अपनी बीवी को जवाब देता है कि उसको सिर्फ खुदा से रहम की और इंसाफ की उम्मीद है, लेकिन अपनी फैमिली से और इस दुनिया से उसको इंसाफ की कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि इसने तो कोई कत्ल नहीं किया, इसको तो फंसाया गया है। किसी ने कत्ल करके वो खंजर, वो चाकू इसके बैग में रख दिया था, इसके सामान में रख दिया था, जो कि पुलिस को मिल गया और असल मुजरिम बच गया और ये पकड़ा गया Aksyonov जो था।
इसके बाद Aksyonov की ज़िंदगी में एक बदलाव आ जाता है, एक टर्निंग पॉइंट आ जाता है। ये बहुत ज़्यादा इबादत करनी शुरू कर देता है और अपनी लाइफ को स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके चला जाता है और इसकी लाइफ स्पिरिचुअल लाइफ बन जाती है। बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो जाता है ये। दोस्तों फिर जो Aksyonov होता है ना, उसको पुलिस से मार भी पड़ती है, कोड़े मारे जाते हैं इसको, और इसके बाद 26 सालों के लिए इसको साइबेरिया लेबर कैंप में भेज दिया जाता है। साइबेरिया एक जगह का नेम है। तो इसकी वाइफ ने जो ख्वाब देखा होता है ना, इसको बताया होता है कि इसके जो हेयर्स हैं वो मुकम्मल तौर पर ग्रे हो जाएंगे। तो वाकई इसके जो हेयर हैं वो सारे के सारे ग्रे हो जाते हैं इतने सालों में। Aksyonov की एज काफ़ी हो जाती है, इसकी कमर झुक जाती है, ये बूढ़ा हो जाता है, लेकिन शिद्दत से ये दीन की तरफ लौट आता है, बहुत ज़्यादा मजहबी हो जाता है, ज़्यादातर अपना टाइम इबादत में गुजारता है, मजहबी गीत गाता है, गोस्पेल्स पढ़ता है। गोस्पेल्स जीसस क्राइस्ट की तालीमात को कहते हैं। फिर कभी भी इसके बीवी बच्चे इससे मिलने नहीं आए, लेकिन इसके जो जेल वाले साथी हैं ना, इसके साथ वाले Aksyonov के जो साथ हैं, वो इसको पसंद करते हैं बहुत और इसको एक मजहबी आदमी समझते हैं, इसको एक नेक बुज़ुर्ग समझते हैं, इसको ग्रैंडपा कहते हैं, इसको मैन ऑफ गॉड कहते हैं। तो जेल में जब कभी भी लड़ाई होती है तो Aksyonov सुलह करवाता है दोनों ग्रुपों के दरमियान जो लड़ते हैं आपस में। और इसके अलावा इसके जो साथ वाले हैं Aksyonov का नाम लेके अथॉरिटीज़ को दरख्वास्त वगैरह या फिर अपील वगैरह करते हैं, अपनी रिहाई के मुतल्लिक ही करते होंगे अपील वगैरह। एक दिन जेल में कुछ और कैदी भी आते हैं, जिनमें एक कैदी का नेम होता है माकार सेमियोनोव। जो माकार होता है इसने एक घोड़ा चोरी किया होता है, जिसकी वजह से इसको पुलिस पकड़ के जेल में डाल देती है। माकार भी उसी टाउन से ही आया होता है जिस टाउन में Aksyonov रहता था, यानी कि Vladimir में। तो Aksyonov माकार से पूछता है अपनी फैमिली के बारे में, तो माकार बताता है कि हाँ वो इस फैमिली को जानता है, बड़ी अच्छी फैमिली थी ये तो, और उसका जो हेड था वो Aksyonov था जो कि एक सौदागर था। तो फिर माकार पूछता है Aksyonov से, उसे नहीं पता ये Aksyonov ही है जिससे वो बात कर रहा है। वो उससे पूछता है कि आपको किस जुर्म में कैद किया गया है। Aksyonov बस इतना ही जवाब देता है कि उसको उसके पिछले गुनाहों की सज़ा मिली है, और इतना बोल के चुप हो जाता है। लेकिन जेल के दूसरे साथी बताते हैं माकार को कि इस आदमी को किसी ने जानबूझ के फंसाया था, कत्ल किसी ने किया था, और जो कत्ल का खंजर था जिससे कत्ल किया गया था वो इसके बैग में रख दिया किसी ने कत्ल करके, और असल मुजरिम बच गया और Aksyonov पकड़ा गया। तो माकार गौर से देखता है तो उसको अंदाज़ा हो जाता है, वो पहचान जाता है ये Aksyonov ही है। तो वो हैरान होता है कि इतने सालों के बाद वो दोनों दोबारा मिल रहे हैं। तो Aksyonov के जहन में आता है कि इतना हैरान क्यों हो रहा है माकार, हो सकता है इसको पता हो कि Aksyonov के merchant friend को इनमें किसने कत्ल किया था। दोस्तों इन एक मुसाफिर खाने को कहते हैं जहाँ पे मुसाफिर रुकते हैं, उनको खाना भी मिलता है और सोने के लिए जगह भी होती है। तो वहाँ पे ही कत्ल हुआ होता है merchant friend का, जो कि Aksyonov का दोस्त होता है। फिर माकार सेमियोनोव जवाब देता है Aksyonov को कि फिर तो असल मुजरिम कभी भी नहीं पकड़ा जाएगा। जब यह बात Aksyonov सुनता है ना तो उसको शक पड़ जाता है कि वही है ये बंदा, माकार ही है जिसने Aksyonov को फंसाया और असल कत्ल भी इसने किया है माकार ने, इसके दोस्त merchant friend का, और फंसा Aksyonov को दिया।
Aksyonov को जब ये शक पड़ता है तो वो डिप्रेशन में चला जाता है। उसको अपनी पुरानी जवानी, अपनी बीवी बच्चे याद आते हैं, उसको बड़ा अफसोस होता है जो नाइंसाफ़ी इसके साथ हुई होती है ना Aksyonov के साथ। तो ये सोच के बड़ा गमगीन हो जाता है ये, और उसको बहुत गुस्सा आता है माकार पे क्योंकि उसने इसको फंसाया होता है। तो ये सोचता है या तो ये सुसाइड करेगा या फिर माकार से बदला लेगा, उसको पकड़ के मारेगा। फिर एक रात कुछ यूँ होता है कि जो माकार है ना वो एक टनल खोद रहा होता है जेल की दीवार के नीचे, जहाँ से वो भाग सके। अगले दिन soldiers देखते हैं कि यहाँ पे किसी ने गड्ढा खोदा हुआ है भागने के लिए। तो गवर्नर को बुलाया जाता है। गवर्नर आगे पूछताछ करता है सबसे, और वो ख़ास तौर पे Aksyonov से पूछता है क्योंकि Aksyonov एक मजहबी आदमी है, अब सब उस पर भरोसा करते हैं कि वो सच ही बोलेगा। तो गवर्नर आके Aksyonov से पूछता है, लेकिन Aksyonov क्या करता है, जहन में सोचता है कि अगर उसने बता दिया कि वो माकार ही था जो टनल खोद के जेल से भागने की कोशिश कर रहा था, तो ये तो फिर बदला हो गया ना कि ये माकार से बदला ले रहा है अपना। माकार ने जो इसके साथ किया Aksyonov के साथ, अब Aksyonov बदला लेने के लिए माकार को फंसाएगा। तो Aksyonov सोचता है वो ऐसा नहीं करेगा। वो गवर्नर से झूठ बोल देता है, कहता है कि उसे नहीं पता कि ये ये गड्ढा कौन खोद रहा था और कौन यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था। उस रात Aksyonov देखता है कि जो माकार सेमियोनोव है ना वो उसके रूम में है, उसके बेड के पास बैठा हुआ है। Aksyonov के पैर है ना जिस तरफ, उसके पैरों में बैठा हुआ है, ऐसा समझ लें। तो Aksyonov देखता है कि ये बैठा हुआ है इसके पैरों में, तो वो पूछता है इससे कि वो क्यों आया है इधर। तो जो माकार सेमियोनोव है ना वो शुक्रिया अदा करने आया होता है और ना वो बड़ा, बड़ा शर्मिंदा होता है। माकार कहता है Aksyonov को कि वही असल कातिल है merchant friend का, Aksyonov के friend merchant friend का, जिसको उसने इन में कत्ल किया होता है। माकार ही कातिल है। तो माकार ये भी बताता है कि ना सिर्फ उसने merchant friend को कत्ल किया इन में, बल्कि जिस खंजर से कत्ल किया वो नाइफ़, वो चाकू, वो खंजर उसने Aksyonov के बैग में रख दिया ताकि Aksyonov फंस जाए और जो सेमियोनोव है, जो माकार है, वो बच जाए। तो ऐसा ही हुआ, वो खंजर पुलिस को मिल गया और पुलिस ने असल मुजरिम को ढूंढने की बजाय, मतलब माकार सेमियोनोव को ढूंढने की बजाय Aksyonov को पकड़ लिया और उसे जेल में डाल दिया। तो माकार ये सा-, सारी कहानी बता देता है, कत्ल भी उसने किया और उसने ही Aksyonov को फंसाया। माकार बड़ा शर्मिंदा होता है कि उसने कत्ल किया, उसने Aksyonov को फंसाया, लेकिन Aksyonov ने उसकी मदद की, उसको अथॉरिटीज़ से बचा लिया, उसकी शिकायत नहीं की, गवर्नर को पता नहीं लगने दिया कि असल जो गड्ढा था ना भागने के लिए माकार ने खोदा था। तो Aksyonov ये बात गवर्नर को नहीं बताता, झूठ बोल देता है माकार को बचाने के लिए। तो माकार को शर्मिंदगी हो रही है, अब माफ़ी मांग रहा है उससे कि अगर Aksyonov माफ़ कर देगा ना माकार को, तो माकार कहता है कि वो खुद जाके अथॉरिटीज़ के सामने ये बात कह देगा कि माकार ही असल कातिल है, उसने कत्ल किए थे और जो Aksyonov है वो बेगुनाह है, तो Aksyonov को छोड़ दिया जाएगा। तो ये बात करता है माकार Aksyonov से। लेकिन Aksyonov कहता है कि अगर वो छूट भी जाए अब तो क्या फ़ायदा, अब ना उसकी फैमिली है, ना उसके पास घर है, पता नहीं उसके बीवी बच्चे हैं भी या नहीं है, पता नहीं किधर हैं, तो रहा होने का क्या फ़ायदा अब। तो फिर भी जो माकार होता है वो रोने लग जाता है, माफ़ी मांगने लग जाता है कि माफ़ कर दो। तो Aksyonov भी फिर रोने लग जाता है, उसको भी रोना आ जाता है माकार को रोते देख के। Aksyonov फिर कहता है मकार को कि खुदा उसको माफ़ कर देगा। यहाँ पे देखा जा सकता है कि Aksyonov को खुदा पर ही यकीन है कि खुदा ही इंसाफ करेगा, खुदा ही माफ़ करेगा मकार को। Aksyonov को फिर लगता है कि जैसे उसके कंधों से बोझ हल्का हो गया है। फिर Aksyonov अपनी मौत के बारे में और उसके मौत के बाद की जो ज़िंदगी है उसके बारे में सोचता है, तो उसकी जो तकलीफ़ होती है कुछ कम हो जाती है। भला कौन सी तकलीफ़? वही तकलीफ़ कि वो रहा हो जाए, अपने घर चला जाए और अपने बीवी बच्चों से मिल ले। इतनी देर से साइबेरिया में कैद है तो रहा होने के बाद कोई इसकी तकलीफ़ कम हो। तो ये सारी बातें भूल जाता है और अपनी मौत के बारे में और मौत के बाद की ज़िंदगी के बारे में सोचने लग जाता है। Aksyonov मकार को भी यही बात कहता है कि वो खुदा पर यकीन रखे, खुदा उसको माफ़ कर देगा। लेकिन मकार क्या करता है, अथॉरिटीज़ के पास जाता है इसके बावजूद और जाके ये बात कर देता है, बता देता है अथॉरिटीज़ को कि कत्ल उसने किया है, मकार ही असल कातिल है, ये खुद बता देता है मकार। और जो Aksyonov है वो बेगुनाह है। और ये बात भी मकार बता देता है पुलिस को कि उसने ही Aksyonov को फंसाया था खंजर इसके बैग में रख के, इसके सामान में रख के, Aksyonov के बैग में। तो जब ये बात पता चलती है अथॉरिटीज़ को, तो अथॉरिटीज़ जो हैं वो इसको Aksyonov को रहा कर देती हैं। इसकी रिहाई के आर्डर्स आ जाते हैं कि अब ये जेल से छूट जाएगा। लेकिन जैसे ही साइबेरिया में ऑर्डर्स पहुंचते हैं कि Aksyonov को रहा कर दिया जाए, तो उस टाइम पे Aksyonov की डेथ हो जाती है, वो इस दुनिया से चला जाता है, रुखसत हो जाता है और मौत के बाद वाली ज़िंदगी की तरफ चला जाता है। जहाँ पे दुनिया वाले लोग इंसाफ नहीं करेंगे, वहाँ पे सिर्फ खुदा का इंसाफ होगा। God sees the truth but waits. अब इस लाइन की आपको समझ आ गई होगी, इस टाइटल की भी आपको समझ आ गई होगी कि खुदा सारी हकीकत जानता है लेकिन वो इंतज़ार करता है। जैसा कि हमने देखा कि एंड पर हकीकत खुल के सामने आ गई, खुदा ने इंसाफ कर दिया, जो कातिल था वो पकड़ा गया, जो सेमियोनोव था, मकार सेमियोनोव, और जो बेगुनाह था Aksyonov, वो रहा हो गया। Aksyonov को खुदा पर यकीन था कि खुदा इंसाफ करेगा और खुदा ने इंसाफ कर दिया। दोस्तों इसके साथ ये shortstory एंड हो जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।